हेलो दोस्तों, welcome back, this is Amit Raaz and now you watching SAB English classes. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे simple past tense के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं past indefinite tense. तो दोस्तों मैं पीछे आपको चार वीडियोस में दे चुका हूं past, अ, प्रेजेंट पे, present indefinite, present imperfect, present perfect and present perfect continuous के ऊपर। तो दोस्तों यदि आपने उस, अ, उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देख लें। और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ past indefinite tense, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि past indefinite tense क्या होता है। देखिए कोई भी काम यदि बहुत पहले हो गया हो, कोई भी काम यदि बहुत पहले हो गया हो तो वह past इंडेफिनिट का वाक्य होता है। यानी कि इस टेंस से यह बोध होता है कि कोई भी काम बहुत पहले हो गया है, ठीक है, कोई भी काम बहुत पहले हो गया। जैसे कि, अ, वास्को डी गामा ने भारत का खोज किया, तो वास्को डी गामा भारत का खोज कब किया? बहुत पहले किया। तो यह सेंटेंस जो है वह किसमें है? past इंडेफिनिट में है। कहा जाए कि वह मर गया, तो वह मर गया, इसे ऐसा लग रहा है कि वह बहुत पहले मर गया, तो यह भी सेंटेंस किसका है? past इंडेफिनिट का है। तीसरा हम सेंटेंस ये ले सकते हैं कि अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए, तो क्या अंग्रेज भारत छोड़ के आज गए कि पहले गए हैं? पहले गए हैं ना, इसलिए यह सेंटेंस किसमें होगा? past indefinite tense में होगा। तो इस टेंस से यह बोध होता है कि कोई भी काम बहुत पहले हो गया। तो दोस्तों आइए इसका पहचान हम लोग देखते, देखते हैं। देखिए इसका पहचान बहुत ही सिंपल है। जैसे हम लोग किसी को, जैसे हम लोग किसी को बुलाते हैं कि आइए, क्या बुलाते हैं? आ ई ए, तो इसका पहचान हो जाता है आ ई ए। इसको ऐसे बोल सकते हैं आ था ई थी ए थे, ठीक है। तो इसका पहचान क्या होगा गाइस? आ ई ए, या इसको ऐसे बोल सकते हैं आ था ई थी ए थे। क्या हो जाएगा? आ था ई थी और ए थे। तो दोस्तों किसी भी सेंटेंस के अंदर यदि आ ई ए रहेगा या आ था ई थी ए थे रहेगा तो सेंटेंस वह किसका होगा? past इंडेफिनिट का। और इसमें आप एक बात समझ लीजिए कि इस टेंस में वर्ब का कौन सा रूप लगता है गाइस? तो दूसरा रूप लगता है, यानी कि सब्जेक्ट पहले लिखेंगे और सब्जेक्ट के तुरंत बाद वर्ब का दूसरा रूप और उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे। अगर फिर अदर वर्ड होगा तो उसको भी हम लोग यहाँ पे चिपका देंगे, चिपका देंगे। चलिए हम लोग सेंटेंस लेते हैं। हमने बोला, देखिए यहाँ पे वर्ब का पहला दूसरा जो रूप होता है इसको याद कर लेना जो है बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि ये जब तक याद नहीं होगा ना तब तक आप अच्छे से समझ नहीं पाओगे टेंस को। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट ये मैं करूँगा कि आप जो है इसको याद कर लें, ठीक है, क्योंकि यह बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है ना। चलिए तो मैं यहाँ पे कुछ आपको, ठीक है ना, मैं यहाँ पे कुछ आपको वर्ब का रूप लिख दे रहा हूँ, ठीक है, इसको आप लोग जो है याद कर लीजिएगा, अच्छा होगा।
कम का हो जाएगा केम, फिर हो जाएगा कम, राइट का हो जाएगा रोट, फिर हो जाएगा रिटर्न। देखिए ये हो गया we one, हो गया we to और हो गया we three. अब इस पे सेंटेंस अगर लिखा जाए कि वह आई, ठीक है, वह आई, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए वह आई, कौन आई, वह, तो वह एक क्या है, लड़की के लिए आया है, तो इसके लिए हम लिख देंगे सी। अब आना में देखिए आ ई, ई आ रहा है ना, इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे वर्ब का हम लोग दूसरा रूप डालेंगे, यानी आना का कम होता है तो दूसरा रूप इसका क्या हो जाएगा, केम। तो यहाँ पे लिखेंगे सी केम, हो गया। यहाँ पे तीसरा एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल आप ले लीजिए, कहा जाए कि वह बाजार गया, वह बाजार गया, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए वह बाजार गया आ रहा है ना उच्चारण में, वह बाजार गया, तो इसमें भी हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, इस सेंटेंस से लग रहा है कि वह बाजार कब गया, अभी नहीं जा रहा है, वह गया, उसका जाने का काम कंप्लीट हो गया बहुत पहले। तो यहाँ पे वह के लिए हम लोग डाल देंगे ही और फिर गया, यानी जाना के वर्ब का दूसरा रूप डालेंगे। तो यहाँ पे क्या डाल देंगे गाइस, वेंट, ठीक है। और जिस तरह गो टू मार्केट लिखते हैं उसी तरह वेंट टू, यहाँ पे क्या लिख देंगे, मार्केट लिख देंगे। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। उसी तरह से तीसरा यहाँ पे एग्जाम्पल भी आप लिख सकते हैं, जैसे कहा जाए कि वे लोग खाना खा लिए, वे लोग खाना खा लिए, वे लोग खाना खा लिए। अब यहाँ भी देख रहे हैं कि ए आ गया, ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि इसमें भी वर्ब का कौन सा रूप लगेगा गाइस, तो दूसरा लगेगा, यानी we to लगेगा। तो वे लोग खाना खा लिए, इसको कैसे बनाएंगे, तो इसको बनाएंगे दे। और खाना खाना का ईट एट होता है ना, तो दे एट और उसके बाद क्या होगा, फूड हो गया। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही इजी है, इस तरीके से हम लोग जो है बना सकते हैं। अब देखिए जैसे कहा जाए कि मैं गया तो इसको बोलेंगे I went, ठीक है, मैं गया I went. कहा जाए कि मैंने खाना खाया तो आई एट फूड होगा, ठीक है, मैंने खाना खाया तो आई एट फूड होगा। कहा जाए कि मेरी माँ सो गई तो यहाँ होगा my mother sleep नहीं होगा, स्लेप्ट होगा। क्यों? क्योंकि अभी सो नहीं रही है, वह सो गई, मतलब हम बीते हुए समय का बात कर रहे हैं, बीते हुए समय में की हम चर्चा कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे we to लगेगा, ठीक है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा क्या past indefinite tense है। अब आइए इसका निगेटिव सीखेंगे। अब दोस्तों मैं एक आपको बात बता देना चाहता हूँ कि यदि आप इसको निगेटिव में चेंज करना चाहते हैं तो निगेटिव में आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे अब भी वर्ब का दूसरा रूप नहीं लगेगा, वर्ब का पहला रूप लगेगा, ठीक है। लेकिन इसके पहले क्या लगेगा, सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम लोग डिड का प्रयोग करेंगे, उसके बाद नॉट और वहाँ पे वर्ब का पहला रूप। जैसे इसको आपको निगेटिव में बदलना होगा तो देखिए कैसे बदलेंगे, बहुत ही आसान है।
अगर आप इसको निगेटिव में चेंज करोगे ना तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, तो did not का प्रयोग कर लेंगे, ठीक है, उसका वर्ब का पहला रूप, ठीक है। यहाँ पे did not को आप लोग लिख सकते हो, शॉर्ट में डिडंट लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो, डिडंट। आइए सेंटेंस देखते हैं। जैसे कहा जाए कि मैं गया तो उसका होगा I went, लेकिन कहा जाए कि मैं नहीं गया तो इसका होगा I did not. देखिए I did not या I didn't, और डिडंट के बाद क्या वर्ब का पहला रूप लगेगा, यानी कि अब गो होगा। जैसे यहाँ पे ले लीजिए, कह रहा है कि मैं नहीं गया, तो यहाँ पे देखिए मैं नहीं गया, या past indefinite का वाक्य है और किसमें निगेटिव में है, तो यहाँ मैं के लिए हम लोग लिख लेंगे आई, आई के तुरंत बाद डिडंट, I didn't, ठीक है। अब जाना का हम लोग क्या लिखेंगे, गो लिखेंगे। क्यों गो लिखेंगे भाई, क्योंकि सेंटेंस इसमें निगेटिव में है। आप इतना ध्यान में रखें कि जहाँ पे do, does और डिड, अगर कहीं भी सेंटेंस में आपको दिख जाए do, does या डिड, तो समझिएगा उसमें वर्ब का पहला रूप होता है, दूसरा तीसरा नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए डिड आ गया, मतलब अब यहाँ पे वेंट का प्रयोग नहीं बल्कि गो का प्रयोग होगा, ठीक है। आइए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। हमने बोला कि वह खाना नहीं खाया, वह खाना नहीं खाया, इसका हो जाएगा ही, और उसके बाद यहाँ पे हम लोग ले लेंगे did not या डिडंट, हो गया ही डिडंट। अब यहाँ पे खाना का मीनिंग ईट नहीं, सॉरी एट नहीं ईट लिखेंगे, ही डिडंट ईट, और यहाँ पे फिर हम लोग फूड लिख लेंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। इसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट को लेंगे, फिर डिडंट को, और उसके बाद we one को, अगर ऑब्जेक्ट होगा तो उस ऑब्जेक्ट को भी ले लेंगे। तो दोस्तों इसका स्ट्रक्चर जो है कुछ इस प्रकार से बनेगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के तुरंत बाद did not या didn't plus V one plus object हम लोग ले लेंगे, तो वह सेंटेंस जो है बन जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे, ये तो हो गया निगेटिव, अब हम लोग बात करेंगे इंट्रोगेटिव के ऊपर। किसके ऊपर गाइस, इंट्रोगेटिव के ऊपर। तो इंट्रोगेटिव का मतलब होता है, ठीक है ना, प्रश्नवाचक सेंटेंस, ठीक है, जिसमें प्रश्न की बात हो। तो जैसे यहाँ पे अगर कहा जाएगा क्या मैं नहीं गया, इसमें अगर क्या जुट जाएगा तो यहाँ पे my dear friends जो डिड दिख रहा है उसको हम लोग पहले लिख लेंगे। यानी कि जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है तो वहाँ पे do does did, यानी कि जो हेल्पिंग वर्ब होता है ना उसको हम लोग कहाँ लिखते हैं गाइस, तो पहले लिख लेते हैं, ठीक है। आइए इस पे हम लोग भी सेंटेंस को देखते हैं। आप लोग जो है इसको नोट करते चलेंगे, वीडियो को रोक रोक करके जो है उसके बाद नोट कर लेंगे। आइए इंट्रोगेटिव देखते हैं। अब इसका अगर हमको इंट्रोगेटिव बनाना हो, ठीक है ना, क्या बनाना हो गाइस, इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव का मतलब होता है कि शुरू में क्या दिया हो, लास्ट में क्वेश्चन मार्क, तो आप डिड को शुरू में ही लिख देंगे, क्वेश्चन मार्क वहीं का वहीं रह जाएगा। आइए सवाल देखते हैं। जैसे कह रहा है कि क्या वह, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्या के लिए लिखेंगे did he, ठीक है, क्या वह गया।
और आपको अभी मैंने बताया कि जहाँ पे डिड आता है वहाँ पे वर्ब का कौन सा रूप आता है, पहला आता है। तो यहाँ पे आप लिखोगे डिड और वह का लिखोगे ही, और यहाँ पे गया का वेंट नहीं लिखेंगे, यहाँ पे गो लिखेंगे। क्यों गो लिखेंगे भाई? क्योंकि यहाँ पे डिड आया हुआ है। तो जहाँ पे डू, डॉज और डिड आ जाए, समझिए वहाँ पे वर्ब का पहला रूप लगेगा। ठीक है, आइए दूसरा हम लोग सवाल को देखते हैं, सॉरी एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा है क्या सीता खाई, क्या सीता खाई, तो इसमें कर लेंगे डिड सीता, ठीक है, और खाना का यहाँ पे ईट डाल लेंगे, और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क जो कहते हैं हम लोग नोट कर लेंगे। अच्छा थोड़ी
चार पत्थर का हो गई
ना ए बा है ना, ओ एथिए दिन हो उठा के डिब्बा बा हो देख हिला को में इंक बगा नहीं के
नहीं के बाद एगो होदे नीचे बा होदे।
अब चलिए हम लोग यहाँ पे अब देखेंगे इंट्रोगेटिव, ठीक है, प्लस निगेटिव, ठीक है। इंट्रोगेटिव का मतलब होता है कि वाक्य में क्या हो, निगेटिव का मतलब होता है नहीं, ठीक है, यानी कि वह प्रश्नवाचक के साथ साथ निगेटिव भी हो, नकारात्मक भी हो। जैसे हम लोग बोलते हैं ना जी कि क्या वह नहीं गया, क्या वह नहीं गया, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्या भी दिया हुआ फिर नहीं भी दिया, तो यह सेंटेंस जो इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव का होगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, डिड लिख लेंगे और वह का लिख लेंगे ही, और फिर यहाँ पे नहीं का नोट और यहाँ पे गया। अब डिड जब आएगा तो फिर यहाँ पे वर्ब का हम लोग पहला रूप लिखेंगे, यानी कि यहाँ पे लिख लेंगे गो, ठीक है। अब यहाँ पे एक और बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप चाहोगे तो नोट को डिड में ला करके चिपका सकते हो, ठीक है, यानी कि यहाँ पे ला करके जो है डिडंट आप लिख सकते हो, डिडंट ही, और यहाँ पे जाना का गो लिख सकते हो। आइए एक और सेंटेंस को समझते हैं लेकर। जैसे कह रहे हैं क्या मैंने नहीं देखा, क्या मैं नहीं देखा, क्या मैंने नहीं देखा। अगर इस तरीके का सेंटेंस है तो सबसे पहले यहाँ पे ले लेंगे डिड आई नॉट और देखना का सी लिखेंगे, ठीक है। हाँ, यहाँ पे अगर नोट को चाहेंगे तो ला करके दोनों को चिपका सकते हैं इसमें, ठीक है ना। तो यहाँ पे नोट ला के चिपका दीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा डिडंट आई और यहाँ पे देखना का हो जाएगा सी। तो ये हो गया आपका इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव का वाक्य। यदि आप इसको स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो ऑफ कोर्स बना सकते हैं। यहाँ पे आप लिख सकते हैं डिड प्लस सब्जेक्ट प्लस यहाँ पे नॉट और यहाँ पे वर्ब का कौन सा रूप लग रहा है, पहला, और उसके बाद ऑब्जेक्ट, और लास्ट में क्या है क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क आप यहाँ पे डाल दीजिए, ये आपका बन जाएगा स्ट्रक्चर। क्या बन जाएगा दोस्तों, स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। आप जो इस तरीके से टेंस को पढ़ सकते हैं। आइए दूसरा हम लोग देखते हैं, ठीक है ना। दूसरा हम लोग देखेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस का। देखिए यहाँ पे अब हम लोग पढ़ेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस को, ठीक है। तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन को पढ़ने के लिए सबसे पहले आप इंट्रोगेटिव को समझिए और इंट्रोगेटिव बना करके और डब्ल्यू एच क्वेश्चन जो वर्ड है उसको आप पहले रख दीजिएगा तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन बन जाता है। जैसे हमने लिखा है कि वह कब गया, ठीक है। तो इसमें गाइस डब्ल्यू एच क्वेश्चन क्या है, कब, ठीक है। डब्ल्यू एच क्वेश्चन हमेशा क से स्टार्ट होता है, क के साउंड से। तुमने क्यों बोला, इसमें क्या है तो क्यों। सीता कैसे है, इसमें क्या है कैसे। तो ये टोटल डब्ल्यू एच क्वेश्चन होगा। तो गाइस पहले आप इंट्रोगेटिव बनाओ। इंट्रोगेटिव का मतलब होता है कि क्या, अब इस पे रखोगे क्या वह गया, अभी तो हमने पढ़ाया ना, क्या लगाओगे तो डिड बाहर होगा, डिड, और वह के लिए हो गया ही, और फिर डिड आ गया तो वर्ब का कौन सा रूप, पहला रूप हो गया डिड ही गो। और यहाँ कब का मीनिंग आप रख दो तो कब का मीनिंग क्या होता है, वेन होता है, तो वेन डिड ही गो, वह कब गया। बोलना हो कि वह कब खाया तो बोलेंगे वेन डिड ही ईट, वह कब आया वेन डिड ही कम, वह कब बोला वेन डिड ही स्पीक. उसी तरह यहाँ पे लिखा है तुमने क्यों बोला, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, डब्ल्यू एच क्वेश्चन ले लो, ठीक है, या पहले इंट्रोगेटिव ही बना लो। तो यहाँ पे लिखोगे डिड यू, और बोलना का क्या लिखोगे गाइज, स्पीक होगा, डिड यू स्पीक. और यहाँ पे क्यों का मीनिंग आप क्या कर दोगे, लिख दो why, why did you speak, तुमने क्यों बोला। कहा जाए कि तुमने क्यों बुलाया तो व्हाई डिड यू कॉल हो जाएगा, तुम क्यों आए, व्हाई डिड यू कम. अगला लिखा है कि सीता कैसे आई, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख लेंगे डिड सीता, ठीक है ना जी, और आना का लिख लेंगे कम, ठीक है। अब यहाँ पे कैसे का मीनिंग आप जोड़ दो हाउ, तो how did Sita come, Sita कैसे गई तो हाउ डिड सीता गो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप और इस पे जो है प्रैक्टिस करके और पकड़ बना सकते हैं। अब यहाँ पे एक और होता है डब्ल्यू एच क्वेश्चन के साथ साथ निगेटिव होता है, ठीक है ना। तो मैं यहीं पे आपको बता रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे जो डिड है आप यहाँ पे नोट जोड़ सकते हो या फिर इसमें आप चौथे नंबर पे नोट का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है। जैसे कहा जाए कि वह कब नहीं गया तो इसका वेन डिडंट ही गो हो जाएगा, ठीक है। तुमने क्यों नहीं बोला तो वहाँ पे व्हाई डिडंट यू स्पीक हो जाएगा। तो अगर डब्ल्यू एच क्वेश्चन के साथ साथ अगर निगेटिव होगा तो आप दो नंबर पे यानी कि जो डिड है इसी के साथ आप नोट का प्रयोग कर दो तो वह बन जाएगा, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।